नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज मैं आपको दही से मिलने वाले कुछ बेहतरीन स्वास्थ्य लाभों के बारे में बताने वाली हूँ। दही जो होता है वो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। रोज़ एक कटोरी दही खाने से पाचन क्रिया सही रहती है। दोस्तों, दही में भरपूर मात्रा में कैल्शियम, प्रोटीन और विटामिन्स पाए जाते हैं। दोस्तों, इसकी खास बात यह है कि यह सस्ता होने के साथ-साथ आसानी से भी मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसका सेवन करने से क्या-क्या स्वास्थ्य लाभ मिल सकते हैं। इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, अगर आप दही का सेवन कर रहे हैं ना, तो अगर आप ताज़ा दही खाएंगे तो इससे आपको बहुत सारे फ़ायदे मिलेंगे। जैसे अगर आपको अपच की शिकायत रहती है तो इसके लिए आप दही में सेक कर पिसा हुआ जीरा, नमक और काली मिर्च को डालकर नित्य इसका सेवन कीजिए दोस्तों। इससे अपच बहुत ही जल्दी ठीक हो जाता है और भोजन जो होता है ना, वो बहुत जल्दी पच भी जाता है। इसके अलावा अगर आपको अम्लपित्त की समस्या हो रही है तो ऐसी स्थिति में दही जो है ना, वो मीठा ही खाइए, ओके। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। ज़्यादा खट्टा दही अम्ल या फिर एसिडिटी को बढ़ाता है तथा लैक्टिक अम्ल की अधिक मात्रा के कारण शरीर में सुस्ती या फिर कमज़ोरी को भी ला देता है। इसके अलावा आंतों की सूजन को दूर करने के लिए दही का अधिकाधिक सेवन दिन में कई बार कीजिए। रोटी जो है ना, वो कम से कम खाइए, जब भूख लगे तब दही खाइए। इससे आपको आंतों की सूजन में बहुत ही राहत मिलेगी फ्रेंड्स। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।